हेलो माई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होग कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मातारानी करें कि आप लोग अच्छे रहें खुश रहें फ्रेंड्स मैं हुरिंगो और स्वागत है अपको अपने चैनल गुनगुनादी किचन ब्लोग में तो फ्रेंड्स आज मैं बताऊंगी एकदम बिल्कुल समपोर और सरल विधी पूजा की नौरात्री की पूजा मैं कैसे करती हूं और कैसे अलब कैसे क्या करती हूं पूरा ए एक तरफ नौग्रह और वरुन देवता है उन तीनों लोग की पहले गौरी गनेज की पूजा करेंगे फिर नौग्रह की पूजा करेंगे फिर यहां जो हमारे वरुन भागवान हैं उनकी पूजा करेंगे सब पहले सबसे पहले तो हम जल चड़ाएंगे रोली अवीर करेंगे तो पहले सबसे पहले मैं दुर्गा जी का मांग भड़ती हूं तो पहले मैं थोड़ा सा घी से पहले लगा लेती होगी इसके बाद सिंदूर लगाती हूं तो पहले घी से मैं दुर्गा जी के और यह लगा रही हैं और इसके बाद मैं सिंदूर पांच बार सिंदू लगाने के बाद तो यहां पर पहले हम मांग भर लेते हैं इसको मांग भर ना पूलना होता है तो मैं नौ दिन दुर्गा जी का इसी तरह से मांग करती हूं तो यहां पर मांग भर लेती हूं दुर्गा जी का फिर मैं लगाओंगी वही शिंदूर अपने मात्रे में भी हमें ठीका लेती हो अपने मांगने भी कि मुदेपी मैया प्लीज हमारे भी शुहा की आप राक्षा कीजिए तो इस तरीके से तब इसके बाद मैं यहां रोली अबीर चंदन जो भी है सक चरहा देंगे इसके बाद भूल चरहाएंगे और इसके बाद जो भी आपके पास भूग का समान है फल मिठाई और ड्राइड फूट जो भी आपके समान है वह आप यहां पर भूग लगा दीजिए इसके बाद भूग लगाने के बाद हम किताब की भी पूजा करेंगे इसके बाद पार्थी स्टार्ट करेंगे पहले तो आरती लगाएंगे यह सब कर पूजा हो जा से वह चढ़ा दीजिए दुर्गाजी को तो मैं फ़स्ट दीन ही चढ़ाई थी मतलब कि जिस दिन कलस स्थापन हुआ था जिस दिन से नौरात शुरू हुआ था उसी दिन मैं यहां पर सिंदूर बिंदी यालता चुड़िये सब चढ़ा दी हूँ और उसी दिन मैंने अख तरानी का यहां चौकी भी सजा दिया है मतलब उसी दिन मैंने चौकी भी लगया है जो लोग मेरा कलवला वीडियो नहीं देखे हैं वह जाके देख लीजिए उसी में मैं कलस स्थापन कैसे हूआ खंड जोती मैं कैसे जलाई और किस तरीके से मैं पुजा कि वह सब पहले व ठूबों के और मतारानी को सेंट भी यहां पर चरा देती चल लगा देखे दैंगी यह सब मता को बहत है कर लिए इसके बाद मैं यहां नीचे बैट के पुजा कर रही हूं जहां चोकी लगा के मतारानी को रखी हूं वहां तो मैंने किताब का भी पुजा कर लिया है किताब पढ़ने से पहले पाठ सुरू करने से पहले किताब का भी पुजा होता है जैसे कि सिंदूर लगा दिजि और आप लोग कैसे करते हैं प्लीज आप लोग कमेंट में हमको बताईएगा कि आप लोग किस तरीके से पुछा करते हैं देखिए जी इसको जितना आता है उठना कर ले बस मातारानी उसी में खुस हैं यह नहीं मतलब जो मैं जानती थी वी धी वो मैं आप लोग के साथ share की और प्रीव बताईएगा कि जो मैं बताई हूँ उसमें कुछ गलत है या क्या मतलब कैसे होता है आप लोग कैसे करते हैं वो आप लोग बताईएगा और इसके बाद friends में मेरा पार्ट पूरा हो गया है पार्ट पूरा होने के बाद भी मैं यहाँ पे आरती करती हूँ एक बार तो पार्ट पूरा होने के बाद में मैं आरती कर रहे हूँ तो friends वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज चैनल को like, share, subscribe जरूर किजिएगा आगे भी आपको बहुत ही helpful वीडियो आपको मिलने वाला है तो प्लीज आप लोग अपना support बनाए रखी है और मैं भी कोसिज करूँगी कि अपना 100% दूँगी आप लोग के साथ share करूँगी बहुत ही अच्छा वीडियो तो प्लीज आप लोग को पता है कि आप लोग के support के बिना तो कुछ भी नहीं होने वाल आप लोग के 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